ये बात तो सभी जानते हैं कि मधुमक्खियां शहद बनाती हैं, लेकिन अब सवाल आता है कि आखिर मधुमक्खियां शहद बनाती कैसे हैं। दरअसल दोस्तों, सबसे पहले मधुमक्खियां शहद बनाने के लिए ऐसे फूल को ढूंढती हैं जिस पर नेक्टर होता है। मधुमक्खियां इस नेक्टर को अपने डंक के जरिए चूसती हैं। जब नेक्टर से मधुमक्खी का पेट भर जाता है तो वो वापस अपने छत्ते में चली जाती है और वहाँ वो अपने मुंह से दूसरी मधुमक्खी के मुंह में नेक्टर को डाल देती है और वो दूसरी मधुमक्खी नेक्टर को।